नमस्का भारत वर्सका गौरव साली इतिहास यूट्यूब चैनल में आप सभी का हारदिक स्वागत है आज हम शक्सासख A.J.L.I.G.S के सिक्कों के बारे में चर्चा करेंगे A.J.S परतम के बाद शक्सासख A.J.L.I.G.S के सिक्के मिलते हैं इसके सिक्कों पर ग्रीक नाम अजिलिस तथा खरोषी नाम आईलिशा प्राप्त होता है जिसका अभिप्राय है सरवोच सेनापती AJL IJs के सिक्के रजत तथा तामरुधातू मिले हैं इसके तामरुधातू के सिक्के एक वटा दो एक वटा चार तथा एक वटा आठ भाग के भी मिलते हैं AJL IJs का रजत सिक्का इस प्रकार का मिला है उसका वजन नौद असमलव चार चैग्राम है और उसका व्यास चब्वीस मिली मीटर है इस सिक्के के अगर भाग पर हाथ में भाला लिए अश्वारोही सासक का अंकन है और ग्रीक लेख अंकित है बैसलियस बैसलियान अजिलिस इसके प्रश्ठ भाग पर हाथ में दीपक धारण किये हुए नगर देवी का अंकन है और खरोष्ठी लेख लिखा है महराजा, राजराजस, महतस, आईलिश्ण इसके अगर भाग पर अश्वारोही शासक का अंकन है और ग्रीक लेख लिखा है बैसलियस, बैसलियान, अजिलिस इसके प्रश्ठ भाग पर हाथ में मुगदा धारण किये हुए, चट्टान पर बैठे हुए हेराकलीज का अंकन है और खरोष्ठी लेख लिखा है महराजा, राजराजस, महतस, आईलिश्ण एजे लाइजेज का एक बटा दो तामरसिक का पांच दसनलोग तीन सुन्नी ग्राम भारका है यहां अठारे गुणा बाइस मिलीमीटर है यह चौकूर है इसके अगरभाग पर अश्वारोही शासक का अंकन है और ग्रीक लेख लिखा है बैसलियस, बैसलियान अजिलिस इसके प्रेश्ट भाग पर हाथ में मुगदर धारन किये चटान पर बैठे हेराकलीज का अंकन है और खरुठी लेख लिखा है महाराजा, राजराजस, महतस, अईलिस इसका एक वटा चार तामरसिक का एक दसनलो नौदो ग्राम भार का है यह चोकोर है और सत्रे गुणा पंद्रे मिली मीटर का है इसके अगर भाग पर अश्वारोही सासक का अंकन है और ग्रीक लेख लिखा है बैसलियस, बैसलियान, अजिलिस इसके प्रश्ट भाग पर हाथ मुगदर धारन की हुए हेराकलीज का अंकन है और खरुठी लेख लिखा है महाराजा, राजराजस, महतस, अईलिस एजे लाइजेज का एक बटा आठ तामरसिक का चौकोर है बारे गुणा ग्यारे मिलिमीटर का है और इसका भार सूने दसमलों नौ आठ ग्राम है इसके अगरभाग पर अश्वारोही सासक का अंकन है और ग्रिगेक लेक लिखा है बैसलियस बैसलियान अजेलिस इसके प्रिष्ट भाग पर चट्टान पर बैठे हाथ में मुगदर धारन की हुए हेराकलीज का अंकन है और खरुष्टी लेक लिखा है महाराजा राजराजस महतासाईलिस वीडियो के इस भाग में हमने शक्सासक एजेलाजिस के सिक्कों के बारे में जाना मेरे साथ जुड़े रहने के लिए आप सभी का हार्दिक धन्यवाद नमस्कार